माता जी 2 घंटे से खाना बना रही होंगी। इस सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों ये सेंटेंस futureperfectcontinuoustense का सेंटेंस है और ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के अफर्मेटिव सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का स्ट्रक्चर होता है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं और इस सेंटेंस में सब्जेक्ट है माता जी, यानी माता जी मम्मी या माँ को इंग्लिश में मदर कहते हैं। तो पहले मदर लिखेंगे, उसके बाद विल या शैल हैव बीन में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब लगाना है। तो यहाँ पे विल हैव बीन रहेगा, उसके बाद लिखेंगे वर्ब और वर्ब के साथ आईएनजी, और इस सेंटेंस का वर्ब है बना रही होगी, यानी कि बनाना इस सेंटेंस का वर्ब है। तो यहाँ पे बनाना का मतलब है पका रही होगी, यानी कि पकाना को इंग्लिश में कुक कहते हैं, तो कुक के साथ आईएनजी लगाएंगे तो ये हो जाएगा कुकिंग। उसके बाद लिखेंगे ऑब्जेक्ट, और इस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट है खाना, यानी कि भोजन, और भोजन को इंग्लिश में फूड कहते हैं। तो कुकिंग के बाद लिखेंगे द फूड, उसके बाद सिंस या फॉर का प्रयोग करके समय को बताना है। तो इस सेंटेंस में समय दिया गया है 2 घंटे से, ये एक अनिश्चित समय है, तो अनिश्चित समय के लिए फॉर का प्रयोग करते हैं। तो ये हो जाएगा 2 घंटे से, यानी फॉर 2 आवर्स। तो ये सेंटेंस ट्रांसलेट हो गया, माता जी 2 घंटे से खाना बना रही होगी। इस सेंटेंस की इंग्लिश होती है mother will have been cooking the food for 2 hours. Mother will have been cooking the food for 2 hours. दोस्तों ऐसे और भी सेंटेंसेस का इंग्लिश ट्रांसलेशन वीडियो देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं, जहां पर आपको सभी टेंसेस का सेंटेंस मिल जाएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल पर रोजाना नए-नए ट्रांसलेशन सीख सकते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें।